नमस्कार मेरा नाम है अनुराग मिस्रा और आप देख रहे हैं जन्रता जन्रिशन ओम्परकास जी आज एक चीज बता रहे थे कि सरकार ने पेट्रोल महंगा कर दिया है ताकि लोग गाड़िया ना चला सकें किरासिन का तेल याने मिट्टी का तेल महंगा कर दिया ताकि लाल टेन ना जला सकें और अब एक नई बात उनको पता चली है कि सरकार चुपचा बिजली में भी दाम बढ़ा दे रही है ताकि घरों में बल्ब नाये जलाए जा सकें अब इसकी क्रोनलोजी क्या है ये हमें नहीं समझ में आई लेकिन खबर पर चलते हैं कुछ दिन पहले खबर आई थी कि देश में कोईले की कमी है जिसकी वजहा से ब्लैक आउट हो सकता है अलांकि ब्लैक आउट तो नहीं हुआ लेकिन एक और खबर निकल करके सामने आई खबर राजस्थान से हैं वहाँ पर कोईले की कमी हुई है जिसके बाद तकरीबन 5000 करोड का नुकसान सरकार को हुआ है जिसका भुगतान जनता से वसूला जा रहा है आईए समझते हैं कि मा प्लांट के लिए तै करके रखी गई थी फिर उसके बाद कोईले की कमी अचानक से आ गई जिसकों की सरकार नहीं पूरा कर सकी और अडानी पावर को इंडोनेशिया से कोईला आयात करना पड़ा था जो ज्यादा महंगा था तो जो कोईला आयात की दर थी और जो कॉंट्र जो काफी जादा अंतर था वो तकरीबन उस समय 22 करोड का था उसके बाद जब दुबारा आंकलन किया गया और फाइनल आडिट प्रस्तुत हुआ तो यह आंकला तकरीबन 5000 करोड के आंस पास कर रहा फिर अडानी पावर ने इस डिफरेंस अमाउंट की मांग करी मतलब अड कोईले की सप्लाई करना हमारी जिम्मेदारी नहीं है बाद में यह मामला पहले नियामकायोग के पास गया वहां से 5 पैसे का भुकतान जनता से सरचार्ज के तौर पर फ्यूल सरचार्ज के तौर पर लेने का सुझाओ और आदेश दिया गया फिर उसके बाद मामला अडान के अडानी पावर्स के दौरा लेकर जाया गया सुप्रेम कोट में वहां डिसकॉम इस बात पर अडी रही कि वो कोईले की सप्लाई के जम्मेदार नहीं है इसलिए वो अतरिक्त भुकतान नहीं करेगी लेकिन अदालत ने उनकी इस दलील को उप्युक्त नहीं माना अडान सितंबर 2019 में कारिक्रम शुरू करती है जिसमें प्लान के मुताबिक 36 किष्टों में ग्राहकों से 5 पैसे प्रती यूनिट की दर से फ्यूल सरचार्ज वसूल आ जाएगा जिससे कि 2426 करोड रुपे के अंतरिम भुकतान की वसूली हो जाएगी ये वसूली सितंबर 2022 तक चल उसका भी भार उप्भोकताओं पर ही पड़ेगा उप्भोकताओं से ही फ्यूल सरचार्ज की रूप में वसूल आ जाएगा डिसकॉम के अडानी पावर राजस्थान से केस हारने के बाद ये तैह हो गया है कि एक मुटा माटी अनुमान अगर लगाया जाया तो तकरीवन 45 से 5,000 करोड का भुकताओं अभी और करना पड़ेगा अडानी बावर्स को इसकी वसूली भी आमुप भोकता से ही होनी है सितंबर 2022 तक 5 पैसा प्रती यूनिट की दर से आमुप भोकता अडानी को दिये गए शुरुवाती भुकताओं का पैसा चुगाएगा अब आगे वि जनता को बिना बताए गुपत रूप से उनसे अपनी गलतियों का खामयाजा भरवाना कितना सही है सरकार की मंतरी कह रहे हैं ये कॉंग्रेस सरकार का काम नहीं है ये भारती जनता पार्टी की सरकार का काम है उनके समय में ये हुआ था लेकिन सवाल यहां पर यह नहीं है कि किसके सरकार का काम है किसके नहीं सवाल बस इतना सा है कि आम जनता के उपर तमाम भारी भरकम टैक्स और वसूलिया करने के बाद भी सरकार का पेट नहीं भर रहा है तेल को इतना महंगा कर दिया गया है तमाम उसकी आम जरूरत की चीजों को इतना ज्यादा महंगा कर दिया गया है उसके बाद भी जो लापरवाही सरकार की जो जिम्मेदारी सरकार की कमपनियों की है वो गलती का जो नुकसान हुआ है उसकी भरपाई करने के लिए भी सरकारें जनता का खून चूसने का रास्ता अपना रही है अब इसे जुड़ी भी कोई और ख़बर आती हैं मैं आपको उससे जरूर अपडेट करेंगे अगर आपको जानकारी पसंद आईए तो और भी लोगों के साथ साजा करें और जागरूप करें कि कभी भी कोई भी चीज जब आप सेवा ले रहे हैं तो उससे जुड़ी ही परिशियों को पढ़ें और देखें कि कहीं आपके साथ कुछ भी ऐसा अतिरिक्त आपको बिना बताए वसूला तो नहीं जा रहा है मेरा नाम अनुराग मुश्रा है कैमरे पर मेरे सातों प्रकाश है आप जनता आजिंशन देख रहे हैं शुक्रिया